इसमें गुनागार देखिए नाम मैं हूँ और नाही जनता है और नाही यहां का परशासन है पुनागार वो है जो पर्मीशन लिया और पर्मीशन रद होने के बाद हमें इन फॉर्म नहीं किया और मैं यहां पर करीब साथ सबस्क्राइब बॉर्डर पर आ गया था सुबह की सुबह साथ बज़े मेरा कारिक्रम लिखने की बाद थी तो यहीं गया थे कारिक्रम लिखव कि मेंट रुटी प्रशन हम लोग नोग नौजए होटल में इंट्री किये थे। नेपाली यहां पे हमको तो कितना छो बजे, साथ बजे हमको सुबा में हम लोग नौ बजे होटल में इंट्री किये हैं सुबा हम नहीं आया अंद भईया हम नहीं थेंद आप आपका ही आद में तो नहीं त्यस्पशी के वहां को ती खेर आई भूनो है मुहां चाहिए गर साथ बजे मेरा साथीले सोद्धा खेरी साथ बजे मुहां जुन्षा अम्रो यहां अटल मा आई शक्न भाज्यो अनि त्यस्पशी गर आमले पनी पुने जानकारी ना तबले गर यो पुलिस वरसार माण कुने जानकारी भाले या काहिए भाइन ले जबो गर, ऋतफा ले गरे जुन शक्याए, तिराँ पनी जुन्षा गर , अधी मांचे मांची भीत्राईसे ? मांचे मां टफेच भाणो टुइक श़िरा पनी पनी इंव्क्राइघ्र मांची पंुल जवर जू्ठाणके बाले पुन्रिभा Yea और हिंडी में भी बोलिए प्लीज तो आज इस्टेज यहां पर बना हुआ था आपको प्रोग्राम भी था आपको कौन-कौन सा क्या पूरा टीम कितने आदमी का टीम था क्या क्या करेंट आपका है वह था तो इन लोगों ने बताया ही नहीं कि टीकट सो है टीकट सो का मुझे पता ही नहीं था मैं जब यहां आया जब इस सारे हंगामा हो गए होने के बाद मुझे पता चला कि टीकट सो था अब उसमें जनता की क्या गलती है नेपाल की जनता चैकही की जनता भूली भाली होती है उ और जब इनका पर्मिशन फेल हुआ, सरकार ने कोविड के हुज़े से पर्मिशन इनका रद किया, इनको मना किया कि आप कारिकरम नहीं कर सकते हैं. आप से कितना दिन पहले अग्रिमेंट हुआ था है यहां पराने का? तो दो दिन पहले मैंने इनको वीडियो दिया था, तब तब इनको पता चल चुगा था, तब तक इनको पता चल चुगा था कि पर्मिशन रद है, पर सासन हमें यह कारिकरम नहीं करने देगी, उसके वावजूद भी इन लोगों ने, मैं यहां तक आ गया, उसके को इसरी गुमराह करते रहें, और उसमें नुक्षान ही हुआ कि चार एसकारिपियों लोगों ने जला दिया, इसमें मैं पब्लीक जनता को मैं विल्कुल दोस्त नहीं बहुंगा, क्योंकि इन लोगों ने गुमराह जनता को भी किया और मुझे भी किया, आपको आपका कहन मैं यहां आया, आठ बजे, नौ बजे में पहुंचा, नौ बजे पहुंचने के बाद 10 बजे में रेडी होके बैठ गया, जैसे निकलना चाहा, पूरी परशासन पूरे होटल को घेर लिया गया, यह आप कारिकरम करने जाही नहीं सकते, तो मैं परशासन को तोड़ के तो आपको कुछ हो जाएगा तो उसका जिम्दार को हम पे आजाएगा परसासन नैपाल की परसासन निकमा है और नैपाल की परसासन ने खेसार राल्यादों को सुरक्षा नहीं दिया, तो हम अपने पर रिस्क नहीं लेंगे, इसलिए आप यहां से नहीं जा सकते, और मैं अभी वही कपड़ा पहन के बैठा हूँ, सुबबा से, अभी खाना तक मैंने नहीं खाया, कि कितने लोगों को प्रावलम होई होगी, मेरे जितने भी बंदे वहाँ थे, कोई ऐसाद भी नहीं था, जिसको चोट नहीं लगी है, सब को चोट लगी है, क्योंकि पुबली को कही न कही एक हिसारी लाल यादो चाहिए था, और मैं उसी के लिए आया भी था, इसमें मेरी कोई गल्ती, आयोजक ने एक सब्द अभी तक, जो मेन आयोजक है, अभी तक मिलने नहीं आए, मेरे से, क्या नाम हो उनका, उसका शरवन जी, अभी तक मिलने तक नहीं आए, हम लोग सारे आए, हम लोग अभी तक खाना तक नहीं खाए, शुबात सब्सक्राइब करके और करकरम के लिए जा रहे थे हम लोग, और जनता के नजर में ये चीजे लग रही है, कि मैं आया नहीं, अभी आप देखी रहे हैं, यहाँ यह भी है, हमारी परशासन, यहाँ की परशासन भी कि यह पर्षासन के लोग वो भी है ऐसा नहीं है कि मैं गलत हूं मैं किसी का काम लेता हूं तो मैं अपने जीवन में 24 गंट अवर करने वाला इंसान हूं लेकि कही न कहीं यह करेकरता लोगोंने जनता को भी बैकूब बनाया और मुझे भी बैकूब बनाया आज कम से कम डेढ करण का नुक्षान हुआ सिर्फ के सारी लालियादों के चार इसकारफियों को जला दिया गया इसमें दोस्त जनता को मैं कैसे दे सकता हूं इसमें दोस्त इनका है हमारे सारे इस्टुमेंट तोर दिये गए हमारे लड़कियों को चोर पहुची तो इसमें दोस्त ना उन जनत तो जब सरकार परमिशन इनको कारिकरम के लिए दे दिया तो मैं भी निश्चिंत हो गया कि हो सकता है कि वहाँ इतनी महमारी नहीं होगी तो मैं किलियर हो गया कि जब सरकार का लेटर मेरे पास परसासन का लेटर और डिया गया कि हाँ परमिशन है कारिकरम होगा अहीं लोगों ने मुझे यही बोला था कि मेला का कारिकरम है यह नहीं बोला था कि टीकट काट रहे है यह नेपाल देर करोर करी का समान आपका जो लुक्षान हो अब क्या इसके बाद लोगों के अंदर जो छबी बरी बरबाद हुई लोगों के दिमाग में तो यह बैठ गया ना कि मैं नहीं आया देखिए एक मैं अपने जीवन में अपने सबी के लिए हमेशा काम करता हूँ और हर आदमी क लेकि किसी और के वजह से जनता को परिशानी हो मैं आज तक जनता को परिशान करने वाला कोई काम नहीं किया मैं मुनरंजन करने वाला आदमी हमेशा उनको खुशी देने का काम करता हूँ और आज इन लोगों के वजह से लोगों के नजर में मेरी सभी खराब है लोगों के पता चलेगा तो जनता बैकुख सोड़ी है और जनता ने जो किया है वो भी अपने हिसाब से बिल्कुल सही है मैं कुछ जनता को गलत नहीं बोल सकता क्योंकि गलत तो इन लोगों ने किया कि इन लोगों ने परमीशन नहीं राने के वावजूद भी मुझे बताया तक नहीं नहीं तो मैं शुबा आया जरूर मैं बीना कारिकरम की मैं लाई वाजाता कि परशासन के वो जसे कारिकरम रद हो गया है आप लोग महीं आईएगा कारिकरम तो लोग नहीं आते लेकि इन लोगों ने बताया ही नहीं सर उस पर साइन भी करना होगा ना हां तो वो सारी रिशीव करने वही हमें बॉर्डर से हमें अंदर किये तो मेरी इसमें गलती एक परसेंट की नहीं वाट्षप लोकेशन से लेकर हर डीटेल वही दे रहे थे हमें और यह सुबस साथ वजे भी हमें नहीं बता रहे हैं कि परगुराम कैंसे लोगया है सार परसासा ने मना कर द जब आपको मना कर दिया गया कि कि आप एकारिकरम नहीं कर सकतें तो फिर आपने जब रुजस्ती जनता को गुम्रह क्यों किया जनता को back off क्यों बनाया जे सारी लालयादों को बताया कि नहीं मैंतो इतना ही कहता और इस सरह कपर बता परसासा क्या सरकार इसकी अनुम्ष़नी लोगों को बोल देता लोगों को समझा देता तो त्यी समझने न ही तो भॉच यह जैस पुंदर की बात हौत्तए में कवहत्त आई उसह बाते हैं और तक क्या कि यू शम एक सब्सक्राइब करें कि रही है कि आंपस की बाते होती क्नि अलंति में इस घटना कि आ वाल आ काने के मतलब कि जो नुक्सान हुआ है अब तो कहीं न कहीं है अगर मैं नहीं आया होता तो साइद मेरी गल्ती थी क्या किसारी लाल यादो नहीं है क्या ख़़म लेंगे आप जिसे आपका कश्या क्या वठाना है एटाना है उट आप तोर छंता को इनको करता हूं करना है मेरा जहां तक सवाल है क्योंकि जन्ता जो है बहुत महनत करके अपने बेटे को देखने आई थी और यह लोगों ने उनके साथ धोखा किया यह मेरे साथ धोखा किया और मेरा डेड़ कोड़ का नुक्षान आज हो गया कम से कम डेड़ कोड़ का अच्छा भीया दस बजे जब आप रेड़ी होके वहां के लिए निकलने वाले थे और प्रशासन यहां पे आ गई और आपको जाने नहीं दिये तब क्या और्गनाइजर्स आपके पास आए थे नहीं आए मेरे पास यह लोग गेट के बाहर खड़े थे लेकि आये नहीं आप क्यों नहीं आये थे भाई साब यह बताएंगे अप लीज मत यहां आके हो जूंसा आमिले गए लागनाइजर्स नहीं पर पर हिंदी में बोलने नहीं जितना बोल सकते उतना बोलिए जो बारा एक बजे के समय में एक बजे कहा है पांके शुमी जीत आया है तो प्रोग्राम देखाना है बोलके यहां पर आया और और भी सब्सक्राइजर्स बात हुआ हमसे बड़ा जुन वह क्या बोलता है अमियर साफ ने बात किया का का थिर भी हम लोग का दे देगा कि गाने के लिए जब करते को एक बास नहीं चला तब तोड़ फड़ शूरू हने लगए आए तो चलिए और भीया का बहुत युगदान रह अमारे लिए दिल से थैंकियो भीया को और यहां के मिया है यह मंत्री जी ने भी बहुत कॉपरेट किया और हम सर को भी धन्यवाद देंगे कि वह आ हमारे लिए तिन दाख रहे और इन्हों ने भी अपना युगदान दिया मुझे लेकि हमाए हमें युगदान इनके तरफ कि मेरी गलती नहीं है आप लोग मुझे दोसी ना समझे क्योंकि मैं आपके प्यार आपके महबत के लिए आपके मनरंजन के लिए दीनो रात मैनत करता हूं और हमेशा करता रहूंगा और इन लोगों के वो जैसे इसमें बताइए अगर मैं आया और मुझे परसासन पूरे नेपाल के परसासन 20 लोग आकर घेर लिए कि आप नहीं जा सकते क्योंकि कोवीड के लिए कारिकरम केंसिल किया गया था यह लोग जबरजस्ती कर रहे हैं और हम आपको नहीं जाने देंगे तो कही न कहीं मैं क्या कर सकता हूं मैं तो आउट अफ इंडिया हूं यहां की पर सचा ही जान लिजे कि हां मैं कहां से गलत हूं अगर मैं आया और दस लोग घेर कर दें कि आप नहीं जा सकते अगर नॉर्मल इंसान घेर के कहे तो मैं बोल हो सकता है कि मैं लड़ जाओं लेकि मैं इंडिया यहां नैपाल के गवर्मेंट से तो नहीं लड़ने आया था यह दुखी मैं हूँ, क्योंकि मैं आके भी और आपका मनुनजन नहीं करा पाया। दू टु शरिफ हमारे करे करता लो जिन्होंने मुझे दो दिन पहले भी नहीं बताया, यहां आने के बाद भी नहीं बताया। नहीं तो मैं लाइब आके सारे चीज़े क्लियर करके और आपको घर पे ही रोख देता कि आप मेला में मत आईए और टिकट कटानी के आपको जरूत नहीं है। ये टिकट के भी बाते मुझे नहीं बता है कि हाँ टिकट शो है और इन लोगों ने टिकट भी काटा और आज ये बता रहा है कि हमारा रिकभरी कैसे होगा। कि क्यों में आके भी नुक्सान तो आना जाना लगा रहता है। लेकि तकलिए भी इस बात किया कि मैं यहां आके भी अपना समय दे के भी आपके बीच में आकर आपका मनुरजन नहीं करा पाया। तो इसलिए सो सौरी उसके लिए बाकी जो मेरा नुक्सान आज एक से डिड आपके जोट लगी है। छिए सोमचे लगी है।